देखिए, हमारे बड़े भगत जी पिताजी ब्रह्मलीन श्री अजय भगत जी 2023 13 में उन्होंने अपना शरीर छोड़ दिया।
नेशनल था।
बास्केटबॉल मैंने खेल रखी है, स्टेट वॉलीबॉल कोई तो ऐसी कृपा है भगवान की जो इतने बड़े मुकाम तक पहुँचने के बाद में फिर यहाँ
कि कोई ना कोई खेल रखी है।
बोले भाई छोटी सी उम्र में लग गया रोग, कहते हैं लोग।
पे बैठे।
भाई रोग लगना एक भक्ति का रोग लगना अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज है, क्योंकि हर चीज की जो लगन हो जाती है वो एक रोग ही होता है इंसान की। सभी को नमस्कार भाई, मैं आपका भाई नरसी प्रजापति सिवानी, आप देख रहे हो NPS news. NPS news ना करे कंफ्यूज। फिलहाल आप सिवानी मंडी के संजीवनी आश्रम में पारूल भगत जी के पास बैठे हैं। भाई आज ये बात चर्चा में है कि पारूल भगत जी बहुत ही कठिन तपस्या करने जा रहे हैं। सारी बात आप इनसे जानेंगे भी इस छोटी सी उम्र में और उन्होंने तपस्या करने की ठानी है, क्या ऐसी परिस्थितियाँ रही होगी, क्या कारण रहे होंगे, सारी बात आप भगत जी से करांगे। आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, हर ग्रुप में डालियो, ताकि भगत जी के जो विचार हैं वे हर भाइयों तक पहुँच सके और उनके विचारों से प्रेरणा ले और प्रेरित हो। तो भगत पारूल भगत जी अपने साथ मौजूद, आप इनसे बातचीत करांगे। ओम नमो नारायण भगत जी।
नमो नारायण, जय श्री राम।
भगत जी आज एक बात चर्चा में है, बच्चे बच्चे की जुबान पर है कि पारूल भगत जी जो है वो तपस्या करने जा रहे हैं, पर दोनों तपस्या करने जा रहे हैं, क्या ये सच्चाई है?
जी बिल्कुल, देखिए गुरु महाराज की कृपा से, भगत जी महाराज की कृपा से और हनुमान जी महाराज की कृपा से सौभाग्य है कि गुरु जी के आदेश के अनुसार पंचधूनी तपस्या पहली संजीवनी आश्रम में होने जा रही है।
भगत जी तपस्या देखते हैं कि बड़े बड़ी उम्र के साधु संत हैं, महात्मा पे तपस्या करते हैं, पस धोनी तपस्या करते हैं, कोई एक सौ आठ धोनी तपस्या करते हैं, लेकिन उनकी उम्र मतलब बहुत ज्यादा होती है, मतलब वे हर मामले में लिकड़े हुए होते हैं। लेकिन आपके भगत जी छोटी सी उम्र है, नादान सी उम्र है, और इस उम्र में इतनी कठिन तपस्या, इसका क्या कारण?
देखिए वैराग का कोई भी उम्र नहीं होती, वैराग व्यक्ति को किसी भी उम्र में आ सकता है, तो इसकी तो कोई सीमा नहीं है। भक्ति अगर भगवान की देखो कृपा के बिना कुछ भी नहीं है और उनकी कृपा तो किसी भी उम्र में हो सकती है, तो इसका कोई दायरा नहीं है, सीमा नहीं है कि आप केवल पचास-पचास साल के जो वृद्ध महात्मा हैं वो ही केवल तपस्या करें या उन्हीं के सानिध्य में हो सब। तो देखिए ये तो कृपा की बात है। जी।
तो भगत जी तपस्या करने का मुख्य उद्देश्य, क्या तपस्या करने से भगवान मिलते हैं या कोई और कारण है?
देखिए मुख्य उद्देश्य तो है शरीर से विकार दूर करने का, क्योंकि जो भी हमारे पाप होते हैं या जो भी दुष्कर्म आप कलयुग के अंदर बोल सकते हो, तो वो केवल और केवल देखे विकार आपके शरीर में आएँगे तभी होंगे। तो तपस्या का एकमात्र मुख्य उद्देश्य यही होता है कि आपके शरीर से विकारों को दूर किया जाए और चित्त को आप ध्येय में लगाएँ। तो जब तक आपके विकार दूर नहीं होंगे तो आप अपने चित्त मन को ध्येय में नहीं लगा सकते।
कहते हैं भाई अगर जटा बधाए राम मिले तो भाई जो भेड़ बकरी है उनकी वो जट बहुत बड़ी बड़ी होती है। और जल में नहाए नहाए अगर भगवान मिलते हो तो वही मेंढक मछली जो है वो हमेशा जल में ही रहती है। अगर बोला राख रमाए भगवान मिले तो वही डांगर पशु पे राख में लौटते रहते हैं। तो इनमें कुछ नहीं है। भगत जी ने स्पष्ट बताया कि भी अपने शरीर के विकार दूर करने के लिए ये तपस्या एक जो है वो माध्यम बनाया गया है। तो भगत जी तपस्या का समय क्या से क्या समय रहेगा?
ग्यारह बजे से लेकर और दो बजे तक का समय रहेगा, तीन घंटे की।
डेट कौन सी है कब से कब?
छह मई से लेकर और पंद्रह जून तक इकतालीस दिन के पंचधूनी तपस्या चलेगी।
तो भगत जी कहते हैं भक्ति करना और तलवार की धार पे चलना बराबर बताया गया शास्त्रों में। तो भगत जी किस उम्र में आपने ये भक्ति की ओर अपना रुझान कर लिया?
देखिए, हमारे बड़े भगत जी पिताजी ब्रह्मलीन श्री अजय भगत जी 2023 13 में उन्होंने अपना शरीर छोड़ दिया था। तो उनके जाने के बाद लगभग छः महीने के बाद आश्रम में गद्दी पे बैठा दिया गया था। तो गुरु महाराज की कृपा से लगभग साढ़े नौ साल हो गए हैं। और देखिए, मैं मेरे जीवन के बारे में दो शब्द आपको बताना चाहता हूँ कि नेशनल बास्केटबॉल मैंने खेल रखी है, स्टेट वॉलीबॉल खेल रखी है, डिस्ट्रिक्ट एथलेटिक खेल रखी है। तो इन सब चीज़ों को छोड़ने के बावजूद मैं यहाँ पर बैठा हूँ। तो देखिए, कोई ना कोई तो ऐसी कृपा है भगवान की जो इतने बड़े मुकाम तक पहुँचने के बाद मैं फिर यहाँ पे बैठा हूँ। और ये सब हासिल होने के बाद व्यक्ति में एक प्रकार का घमंड आ जाता है, लेकिन जब जब मैं उन सब मुकामों पे पहुँचा हूँ, नेशनल डिफेंस एकेडमी में पहुँचा हूँ, पंद्रह दिन मेरी डेट ऑफ ज्वाइनिंग से बढ़ी रही है लेफ्टिनेंट के लिए। तो उन सब मुकामों से मैं पीछे हटकर, पीछे तो नहीं कहूँगा, ये देखिए भगवान की कृपा है। भगवान स्वयं तो नीचे आकर आपको ये कहेंगे नहीं कि आपको ये कार्य करना नहीं है। तो देखिए उनका एक मार्गदर्शन मैं कह सकता हूँ, ये समझ कर और वापस इस आश्रम में आके बैठना केवल एकमात्र हफ्ते के अंदर। देखिए नेशनल डिफेंस एकेडमी में गया हूँ तो एकमात्र हफ्ते के अंदर मैं वापसी आ गया हूँ किसी कारणवश, और नेशनल बास्केटबॉल खेल के हम छोड़ दी है। और सबसे पहले तो मेरा मन में लक्ष्य यही था कि मैं मेरे जीवन में कभी भी इस खेल को नहीं छोड़ूँगा, चाहे मेरे जीवन में कितने भी उतार चढ़ाव आए। लेकिन कहते हैं कि त्याग के बिना सम्मान नहीं है। एक साल के अंदर अंदर उस चीज़ का मेरा त्याग हुआ जो मेरे जीवन में सबसे अहम चीज़ रखती थी। तो देखिए, त्याग अगर आपके अंदर होगा तो अभी आपके अंदर सम्मान की भावना आएंगी आपके प्रति।
तो भगत जी बात है शिक्षा की, पढ़ाई लिखाई आपने कितनी करी?
पढ़ाई मेरी बीए फाइनल ईयर चल रही है, उसके मैंने पेपर दे चुके हुए हैं। अभी आगे राम जी की इच्छा रही तो एमए पीएचडी करने का मन है।
भगत जी एक विशेष सवाल और, सिवानी नहीं पूरे क्षेत्र की बात करवाऊंगा, हमने बहुत जिक्र सुने इस बात की कि संजीवनी आश्रम में कोई आता है, पारूल भगत जी के पास कोई आता है तो उसकी मतलब मनोकामना पूर्ण हो जाती है। बहुत से ऐसे किस्से मैंने सुने हैं अपने। क्या वास्तव में ये सच्चाई है? क्या आप किस प्रकार का कोई झाड़ा लगाते हो या कोई ऐसी कोई जड़ी बूटी उनको पिलाते हो, वास्तव में उनका मतलब फायदा हो जाता है?
देखिए, बात झाड़े की या जड़ी बूटी की नहीं है, विश्वास की बात है। और देखिए, जितना भी संसार में दो ही ऊर्जा काम करती हैं, सकारात्मक ऊर्जा और नकारात्मक ऊर्जा। हमारा काम सिर्फ इतना ही है कि आपकी जो ऊर्जा आपके अंदर जो नष्ट हो चुकी है, उन सब चीज़ों को जागृत करना। देखिए, जिस प्रकार से आपके शरीर में बुखार होती है तो आपका शरीर किस प्रकार से कमज़ोर पड़ जाता है और आप वही कमज़ोरी दवाई लेते ही आप ठीक हो जाते हो। तो कारण क्या है कि जो आपके शरीर में डेड सेल्स हो जाती हैं और वो आपके दवाई लेने से वही जागृत हो जाती हैं। उसी प्रकार से एक ऊर्जा का कार्य हम करते हैं। जो जितने भी साधु संत हैं, आप चाहे उनका आशीर्वाद लेने से उनके अंदर एक इतनी सकारात्मक ऊर्जा आ जाती है जिससे कोई भी कार्य आसानी से संभवतः हो जाता है पूर्ण।
छह मई से पंद्रह जून तक ये जो तपस्या चलेगी और भगत जी ने समय बता दिया गया है। प्रकाश डालो आप कि मनुष्य जो है वो विश्व विकार में फंसा हुआ है। आज अपनी उम्र के जो लड़के हैं, नशे पते की ओर जो युवा पीढ़ी बढ़ती जा रही है, तो उनको क्या संदेश आप देना चाहोगे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं यही कहूँगा कि आज जो भी समाज के अंदर ये एक विकार ही मैं आपको कहूँगा कि नशे पते के प्रति भगवान शिव के लिए इतने पड़पंच रचते हैं कि भगवान शिव नशा करते थे और करते थे। भगवान शिव ने तो विश्व कल्याण के लिए विष का विष भी पिया था, तो आप विष क्यों नहीं पीते? और बाकी तो देखिए, नशे पते में कुछ नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। और कोई व्यक्ति ये बोले कि नशे पते से आपको कुछ मिलता है या और है, तो ये सब व्यर्थ की बातें हैं। आप बिना नशे पते करके कोई कार्य करके देखिए, अपने चित्त मन को देह में लगा के देखिए, भगवान की कृपा आपकी वैसे ही हो जाएगी। नशे पते का मतलब ये नहीं है कि आप सुल्फा गांजा करके बैठ गए और भगवान की भक्ति में लगे हुए, नहीं। साधु संत भी इस चीज के बहुत खिलाफ है, लेकिन कुछ ही हिस्सों के लिए भाई आप ये कह सका कि दो चार परसेंट जिन्होंने सभी को बदनाम कर रखा है, वो क्या करे चने के सेती गुण पिसण वाली बात कर रखी है। तो ऐसा नहीं है कि नशा पता ही सब कुछ है, ये बिल्कुल भी नहीं है। और हम तो हमारे गुरु महाराज हैं और हम भी इन चीज़ों के सब खिलाफ हैं कि आप नशा पता छोड़कर और अपने सात्विक जीवन की ओर अपना दृष्टि दृश्य डालिए, दृष्टि डालिए।
तो वही बहुत ही सुंदर शब्दों में जो है वो भगत जी ने विस्तार से जानकारी दी है। तो भगत जी, हाल ही में आपने राम कथा की जो शिक्षा ग्रहण की है, क्या वो आपकी पूर्ण हो चुकी?
जी, राम कथा की गुरु महाराज की कृपा से वृंदावन में धाम में हमारी पूर्ण हो चुकी है।
तो गुरु जी, ऐसा सौभाग्य हमको कब प्राप्त होगा कि आपके मुखारबिंद से हम राम कथा सुने?
देखिए, हम कौन है कराने वाले और करने वाले, ये तो राम जी की कृपा जब होगी तभी होगी। देखो जी, उनकी कृपा के बिना कुछ भी नहीं है।
तो वही ये थे पारूल भगत जी के विचार। आप इस वीडियो को ज्यादा शेयर करियो, तो वही भी क्या की देर कर दो वीडियो ने शेयर। अगली वीडियो मिलांगे फिर NPS NEWS के लिए। कैमरामैन सतीर वर्मा के साथ सिवानी मंडी से नरसिंह प्रजापति की रिपोर्ट।